नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे कर्क राशि वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? अक्टूबर माह आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है, चमत्कार होगा क्योंकि 23 अक्टूबर को सप्तम भाव में वक्री अवस्था में गोचरस्थ शनि मार्गी हो जाएगा। जहां जहां पर शनि का वक्र प्रभाव पड़ रहा है, अब वहां पर बेहतर परिणाम देखने को मिलेंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। भाग्य स्थान पर गुरु की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है, भाग्यवर्धक है, परंतु वक्री शनि के आगे गुरु भी बेबस दिखाई दे रहे हैं। वक्री शनि की गुरु के साथ साथ भाग्य स्थान, आपकी राशि और सुख स्थान पर वक्र दृष्टि पड़ रही है, इसलिए वह शुभ परिणाम नहीं मिल रहे हैं जो कि मिलने चाहिए। वक्री शनि ने सब गुड़ गोबर कर रखा है। 23 अक्टूबर को शनि के मार्गी होने से राहत मिलेगी। भाग्य, धन, सुख और समृद्धि के साथ मानसिक रूप से मजबूत बनेंगे। अनावश्यक मानसिक अशांति से छुटकारा मिलेगा। मन में घर कर चुके डर, संशय और वहम जैसी स्थिति से बाहर निकलेंगे। मन में प्रसन्नता के भाव दिखाई देंगे तथा मन उत्साहित और प्रफुल्लित रहेगा। दोस्तों, स्वास्थ्य की बात करें तो पूरे महीने शारीरिक रूप से स्वस्थ बने रहेंगे, परंतु 23 अक्टूबर तक शनि की आपकी राशि पर वक्र दृष्टि कभी-कभार मानसिक सुख शांति भंग करने का कार्य करेगी। 23 अक्टूबर को उससे भी राहत मिल जाएगी। 23 अक्टूबर के बाद आप शारीरिक रूप से स्वस्थ के साथ मानसिक रूप से भी स्वस्थ, मजबूत और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। इस समय गुरु की शुभता और भाग्य की प्रबलता का लाभ मिलेगा। शिक्षा की बात करें तो गुरु का पहले से ही विद्यार्थियों को आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। अक्टूबर माह में 16 अक्टूबर तक गुरु के साथ साथ पंचम भाव के स्वामी मंगल की भी कृपया प्राप्त होगी। दोनों की पंचम भाव पर दृष्टि विद्यार्थियों के मन में शिक्षा के प्रति रुचि और एकाग्रता में वृद्धि करेगी। विद्यार्थी मेहनत करने से पीछे नहीं हटेंगे। 16 अक्टूबर तक पंचम भाव के स्वामी मंगल का लाभ भाव पर संचार विद्यार्थियों की मेहनत को सफलता प्रदान करेगा। मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। 16 अक्टूबर को मंगल राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएगा। अब मंगल के सहयोग में कुछ कमी रहेगी, केवल गुरु की कृपा आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, 16 अक्टूबर के बाद विद्यार्थी शिक्षा के संबंध में कोई व्यय तथा यात्रा भी कर सकते हैं। विदेश में शिक्षा ग्रहण की इच्छा वाले विद्यार्थियों को मंगल के राशि परिवर्तन का लाभ मिलेगा। विदेश में शिक्षा ग्रहण के कार्यों में तेजी आएगी। बात करें प्रेम संबंधों की तो पंचम भाव से प्रेम संबंधों का भी विचार किया जाता है। 16 अक्टूबर तक प्रेम प्यार भाव पर प्रेम प्यार भाव के स्वामी मंगल की दृष्टि के साथ गुरु की दृष्टि भी पड़ेगी। इन दृष्टियों के प्रभाव से प्रेम संबंध मधुर तथा मजबूत बने रहेंगे। प्रेम प्यार भाव पर गुरु की दृष्टि प्रेमियों को मर्यादा में बांधे रखेगी। प्रेमी जन एक दूसरे के विचारों तथा भावनाओं का आदर करेंगे। प्रेम संबंधों में निस्वार्थ, निष्ठा, ईमानदारी, पवित्रता और पारदर्शिता देखने को मिलेगी। गुरु की दृष्टि बहुत महत्वपूर्ण है। 18 अक्टूबर तक प्रेम प्यार एवं रोमांस कारक शुक्र नीच राशि में संचार करेगा। इस समय प्रेमी जन से अगर कोई वाद विवाद पैदा होता है तो गुरु की दृष्टि से कोई खास नकारात्मक प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। बात आपसी समझबूझ से सुलझ जाएगी। 16 अक्टूबर के बाद प्रेमीजन के साथ घूमने फिरने, यात्रा करने तथा परस्पर समय व्यतीत करने के अवसर प्राप्त होंगे। दोस्तों, इस अवधि में प्रेमीजन पर व्यय करने से पीछे नहीं रहेंगे। सिंगल दोस्तों को नए प्रेम प्रसंग की शुरुआत करने तथा प्रेम की अभिव्यक्ति के लिए अक्टूबर माह के शुरुआती दो सप्ताह अधिक उत्तम दिखाई दे रहे हैं। इस समय आपकी कम्युनिकेशन स्किल भी लाजवाब होगी। सामने वाले पर आपकी बातों का बहुत प्रभाव पड़ेगा। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दोस्तों, पिछले समय से आपकी राशि के दाम्पत्य भाव पर शनि वक्री अवस्था में संचार कर रहा है। शनि की यह स्थिति दाम्पत्य जीवन में उतार चढ़ाव जैसी स्थिति पैदा कर रही है, परंतु अब 23 अक्टूबर के बाद दाम्पत्य जीवन में स्थिरता आएगी। पति पत्नी में परस्पर पैदा पुराने गिले शिकवे और मन मुटाव दूर होंगे तथा बेहतर तालमेल बनेगा। इसके अलावा 18 अक्टूबर को शुक्र का शुभ गोचर दाम्पत्य सुखों में वृद्धि करेगा। कुल मिलाकर शुक्र का राशि परिवर्तन और शनि का मार्गी होना अक्टूबर माह में दाम्पत्य जीवन के संबंध में काफी सकारात्मक रहेगा। बात करें करियर की तो आपकी राशि के कर्म भाव अर्थात दसम भाव के स्वामी मंगल है। दोस्तों, 16 अक्टूबर तक करियर के संबंध में मंगल की स्थिति बहुत शुभ और लाभप्रद रहेगी, क्योंकि 16 अक्टूबर तक मंगल लाभ भाव पर गोचरस्थ रहेगा। इससे कार्य क्षेत्र में की गई मेहनत और प्रयासों का पूरा फल लाभ के रूप में मिलेगा। मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। आपकी मेहनत करियर में उन्नति प्रदान करेगी। इसके अलावा सरकार, राज्य, उच्च पदवी और मान सम्मान कारक सूर्य पराक्रम भाव पर संचार करेगा। सूर्य की स्थिति भी नौकरी पेशा दोस्तों के लिए काफी उत्तम है। सूर्य की यह स्थिति पदोन्नति प्रदान करती है। मेरे वह दोस्त जो लंबे समय से पदोन्नति के इंतजार में बैठे हैं, 17 अक्टूबर तक सूर्य उनको सहयोग कर रहा है तथा सरकार का सहयोग आपके साथ बना रहेगा। कार्य, व्यापार और व्यवसाय में भी सरकारी नीतियों से लाभ के अवसर पैदा होंगे। समाज के महत्वपूर्ण और प्रभावशाली लोगों के साथ मित्रतापूर्ण संबंध बनेंगे। इसलिए अक्टूबर माह के शुरुआती दो सप्ताह करियर के संबंध में सफलता एवं उन्नति प्रदान करने वाले साबित होंगे।
16 अक्टूबर से ग्रहों का राशि परिवर्तन शुरू हो जाएगा। सबसे पहला कर्म भाव के स्वामी मंगल का राशि परिवर्तन है। दोस्तों 16 अक्टूबर को मंगल राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएगा तथा द्वादश भाव में प्रवेश कर जाएगा। इस समय कार्य व्यवसाय के संबंध में कोई यात्रा करनी पड़ सकती है। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा हुआ कोई कार्य करना है तो सतारह अक्टूबर तक उस कार्य को निपटा लेना अधिक बेहतर रहेगा, क्योंकि सतारह अक्टूबर को सरकार का सूर्य भी राशि परिवर्तन कर चतुर्थ भाव और अपनी नीच राशि में राहु केतु एवं शनि के प्रभाव क्षेत्र में आ जाएगा। सूर्य पर पाप प्रभाव के कारणवश सूर्य की स्थिति कुछ कमजोर रहेगी, जो कि सूर्य के सहयोग में कमी करेगी। इसलिए सरकार से संबंधित महत्वपूर्ण कार्य सतारह अक्टूबर तक निपटा लें, बेहतर रहेगा। बात करें घर परिवार, भाग्य और विदेश के संबंध में तो अठारह अक्टूबर तक चतुर्थ भाव का स्वामी शुक्र तृतीय भाव में नीच राशि में संचार कर कुछ कमजोर स्थिति में रहेगा, इसलिए घर परिवार में सुख शांति की कमी महसूस कर सकते हैं। परंतु अठारह अक्टूबर को शुक्र राशि परिवर्तन कर चतुर्थ भाव अपने भाव में प्रवेश कर मजबूत स्थिति में आ जाएगा। दोस्तों शुक्र की मजबूत स्थिति से घर परिवार में महसूस हो रही सुख शांति की कमी दूर होगी। घर परिवार में सुख शांति और प्रसन्नता का माहौल बनेगा। सुखों में वृद्धि होगी, भौतिक सुखों का विस्तार होगा। पारिवारिक सदस्यों खासकर माता जी के साथ पुराने गिले शिकवे दूर होंगे। संबंधों में स्नेह एवं मधुरता बढ़ेगी। छब्बीस अक्टूबर को बुध भी राशि परिवर्तन कर चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएगा। चतुर्थ भाव में बुध के भी काफी शुभ परिणाम देखने को मिलते हैं। विदेश संबंधी रुके हुए कार्यों में भी तेजी आएगी। इसके अलावा तेईस अक्टूबर को चतुर्थ भाव शनि की वक्र दृष्टि से भी मुक्त हो जाएगा। इससे चतुर्थ भाव के शुभ फलों में और अधिक वृद्धि होगी। दोस्तों कुल मिलाकर तेईस अक्टूबर के बाद भाग्य, धन, सुख और समृद्धि आएगी। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।